सांप इस धरती पर उपस्थित उन चुनिंदा जीवों में शामिल है जिनका कि यहाँ dinosaur के युग से अस्तित्व है। इतने लंबे समय में हम सांपों के बारे में बहुत सी बात जान चुके हैं, लेकिन फिर भी सांपों की दुनिया आज भी हमें रहस्यमयी नजर आती है। आज हम आपको Snake in Hindi बताएंगे जो आपको हैरान कर देंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे Channel को पहली बार देख रहे हैं तो Channel Ko Subscr करके बेल आइकन को प्रेस करिएगा।
दोस्तों, वीडियो अंत तक देखते रहिए। तो दोस्तों, Channel Ko Subscr करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, तभी आपको कुछ नॉलेज हासिल कर सकते हैं सांपों के बारे में और अन्य एनिमल्स के बारे में आप लोग जनरल नॉलेज। और आपके हर फ्रेंड्स फैमिली को वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी जान सकते हैं सांपों के बारे में और अन्य एनिमल्स के बारे में।
सांपों का इस धरती पर अस्तित्व 130 मिलियन सालों से है, यानी कि dinosaur के समय से। दुनिया में सांपों की 2500 से अधिक प्रजातियां पाई जाती है। इनमें से लगभग 20% प्रजातियां जहरीली होती है। दुनिया के दो छोटे देश न्यूजीलैंड, आइसलैंड तथा अंटार्कटिका में Snake नहीं पाए जाते हैं। भारत में सांपों की करीब 300 किस्में पाई जाती है, जिनमें से 50 विषैली होती है। हर साल सांपों द्वारा 1 लाख लोग मारे जाते हैं। भारत में हर साल लगभग 2.5 लाख लोग सांप काटने का शिकार होते हैं, जिनमें से करीब 50,000 लोगों की मौत हो जाती है, जबकि सरकारी आकार मात्र 20,000 का है। कोई भी सांप बिना सिरे कभी नहीं काटता है। काटने के अधिकतर घटनाएं गलती से उन पर पैर पड़ जाने के कारण होती है। सबसे लंबा सांप पाइथन रेटिकुलाटस होता है, जो कि 30 फीट तक लंबा हो सकता है। सांप किसी भी चीज को चबाकर नहीं खाते हैं, बल्कि सीधे ही निगल जाते हैं। सांप मेढकों, छिपकलियों, पक्षियों, चूहों और अपने से छोटे सांपों को भी खाते हैं। अफ्रीका का अजगर तो छोटी गाय को भी निगल जाता है। नेशनल ज्योग्राफिक के मुताबिक सांप एक बार में खुद से 70 से 100% बड़ा शिकार भी निगल सकते हैं। सांप अपने जबड़े के निचले हिस्से को जमीन से लगाकर धरती से उठने वाली तरंगी और थोड़ी से हलचल के महसूस कर लेता है, जिससे भूकंप और सुनामी जैसे विनाशकारी तूफान के बारे में जानकारी देने की क्षमता होती है। पानी में रहने वाले सांप अपनी स्किन से भी कुछ मात्रा में सांस ले सकते हैं, जिससे कि वो शिकार की तलाश में पानी में देर तक रह सकते हैं। सांपों की पानी की जरूरत भी ज्यादा नहीं होती, ये अपने शिकार से ही पानी प्राप्त करते हैं। कोई सांप काफी दिनों तक भूखे रह सकते हैं, जैसे कि king Cobra बिना खाए महीने रह सकता है। सांप अपने नाक से नहीं बल्कि अपनी जीभ से सूंघते हैं। अपनी जीभ से सांप आसपास के माहौल का पता लगाते हैं। ऐसे तो सांप दुनिया के हर कोने में पाए जाते हैं, लेकिन सांपों को ठंड पसंद नहीं है। सांप साल में कम से कम 3 बार अपनी पूरी चमड़ी निकालते हैं। दक्षिणी अफ्रीका में पाए जाने वाले Horned Viper के सर पे दो सींग होते हैं। सींग वाले viper Snake. सांपों से जुड़ा एक और महत्वपूर्ण तथ्य ये भी है कि सांपों की 70% प्रजातियों ही अंडे देती है, बाकी की 30% प्रजातियां बच्चे पैदा करती है। सांपों को कोई आवाज सुनाई नहीं देती। सांप बहरे होते हैं। हवा में पैदा होने वाली ध्वनि तरंगों का सांप पर कोई प्रभाव नहीं होता। बीन की आवाज सुनकर सांप का आना केवल लोगों में फैला भ्रम है। शेर जैसे भयंकर जानवर को तो हम मानव थोड़ी बहुत ट्रेनिंग देकर कुछ सिखा सकते हैं, पर सांपों को नहीं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सांप कुछ सीख ही नहीं सकते। उनके दिमाग में अन्य जीव की तरह सेरिब्रल हेमिस्फीयर नहीं पाया जाता है। दिमाग का यही हिस्सा सीखने की क्रिया को नियंत्रित करता है। सांप के दिमाग में ये हिस्सा ही नहीं होता, इसलिए वो कुछ सीखते ही नहीं है। हरा anaconda सबसे लंबा सांप नहीं बल्कि सबसे वजनी सांप होता है। ये 550 पाउंड तक के हो सकते हैं। ब्राजील में स्थित Snake आइलैंड सांपों की सबसे घनी आबादी वाली जगह है। यहाँ पर हर एक वर्ग मीटर में पांच सांप रहते हैं, यानी कि आपके सिंगल बेड जितनी जगह में 10 सांप और डबल बेड जितनी जगह में 20 सांप, वो भी जहरीले goldenbit viper. King cobra जहरीले सांपों में से सबसे लंबे सांप होते हैं और आमतौर पर इनकी लंबाई 18 फुट तक होती है। इनका जहर इतना ज्यादा खतरनाक होता है कि उसकी मात्र 7 मिलीलीटर मात्र 20 आदमी या 1 hathi को मार सकती है। अफ्रीका में पाए जाने वाला black mamba Snake साक्षात yamraaj है, क्योंकि इसके द्वारा काटे गए लोगों में से 95% लोगों की मौत हो जाती है। अगर आपको कभी सांप पीछे पड़ जाए तो घबराए नहीं, बस सांप की तरह टेढ़ा मेढ़ा यानी जिग जैग बनाकर दौड़े। सीधा दौड़ने पर सांप आपका तेजी से पीछे कर सकता है, लेकिन टेढ़ा दौड़ने पर सांप लंबे समय तक आपका पीछा नहीं कर पाएगा।
दोस्तों, ऐसा ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए हमारे Channel Ko Subscr करिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद और Channel Ko Subscr करना मत भूलिएगा। एक लाइक, सिर्फ एक लाइक कर दीजिएगा और एक कमेंट्स हो सके तो एक कमेंट्स भी कर दीजिएगा। ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।